Hello students, in this video I am going to teach you about tetrahedron and parallelepiped. So before starting with the main topic, you must be aware about what are the prism and what are pyramids. So what is the basic difference between a prism and a pyramid, इसको अभी समझते हैं सबसे पहले। तो ऐसा समझिए स्टूडेंट्स कि हमारे पास एक ट्रायंगुलर बेस है और उस ट्रायंगुलर बेस को मैंने ज्वाइन कर दिया एक वर्टेक्स से, जो कि उस ट्रायंगुलर बेस के ऊपर लाई कर रही है या फिर नीचे लाई कर रही है। तो इस टाइप का जो स्ट्रक्चर होगा जहाँ पे हमारे पास बेस है और वो बेस कंसिस्टेंटली ऊपर ऊपर जाते जाते छोटा होता जा रहा है और वो छोटा होता जा रहा है और एंड पॉइंट पे एक पॉइंट तक पहुंच जाता है वो। तो हमारे पास एक बेस था, वो बेस ऊपर जाके छोटा छोटा होता होता एक पॉइंट तक पहुंच जाता है, मतलब इसको वर्टिकल वर्टेक्स बोलेंगे, तो इसे हम बोलेंगे पिरामिड। तो ऐसा समझिए कि अगर हमने नीचे स्क्वायर ले लिया और इस स्क्वायर को अगर हमने ऊपर एक पॉइंट से ज्वाइन करा दिया तो ये वाला जो स्ट्रक्चर ऑब्टेन होगा स्टूडेंट्स, this one, तो ये भी एक पिरामिड होगा। लेकिन इन दोनों पिरामिड्स में डिफरेंस क्या है? A pyramid with a triangular base and a pyramid with a square base. अच्छा, ऐसा भी हो सकता है कि हम एक पेंटागन ले लें और उस पेंटागन में हमने सारे वर्टिसेस को एक वर्टिकल वर्टेक्स से ज्वाइन कर दिया इन this way. तो अब ये वाला जो हमारे पास पिरामिड बना, a pyramid with a pentagonal base, तो ये भी एक पिरामिड है। तो अब पिरामिड और प्रिज्म में डिफरेंस क्या है? प्रिज्म की खास बात होती है कि जैसा बेस होगा और वैसा का वैसा वो यूनिफॉर्मली ऊपर तक चलेगा। फॉर एग्जाम्पल, जैसे हमने लिया सर्कुलर बेस और सर्कुलर बेस ऊपर सेम एज it is, ऊपर भी सेम सर्कल ही बन गया, तो जैसा नीचे है बेस है और वो यूनिफॉर्मली ऊपर तक जाएगा, तो उस टाइप के स्ट्रक्चर को हम बोलते हैं प्रिज्म। तो प्रिज्म जो है, जैसे सिलेंडर है जो मैंने आपके सामने ड्रॉ करा, ये एक प्रिज्म है। अगर मैं आपसे बात करूं कि हम लोगों ने एक बॉक्स बनाया जिसका रेक्टेंगुलर बेस था, तो स्टूडेंट्स ये जो बॉक्स है, this is also a prism with a rectangular base. अगर मान लीजिए हमने एक पेंटागोनल बेस बनाया, अब स्टूडेंट्स ये वाला जो है, this is also a prism with a pentagonal base. तो ये तीनों की तीनों प्रिज्म है जो यूनिफॉर्मली, जिनका जैसा बेस होता है वैसा के वैसा ये ऊपर तक चलते हैं कंसिस्टेंटली सेम साइज में, तो इसे हम बोलेंगे प्रिज्म। और अगर ये सारे के सारे वर्टिसेस किसी एक पॉइंट से अटैच हो जाते हैं, मतलब छोटा छोटा होता जा रहा है और अल्टीमेटली एक पॉइंट तक पहुंच जाता है, तो उस स्ट्रक्चर को हम लोग बोलते हैं पिरामिड। सो I hope आपको ये डिफरेंस पता लग गया कि पिरामिड और प्रिज्म में बेसिकली मेजर डिफरेंस क्या होता है।
अब जो पिरामिड्स हैं उनका बेस कुछ भी हो सकता है, ट्रायंगुलर बेस भी हो सकता है, रेक्टेंगुलर भी हो सकता है, पेंटागोनल भी हो सकता है। और प्रिज्म के केस में भी ऐसा ही है कि प्रिज्म का बेस भी कुछ भी हो सकता है, एक सर्कुलर बेस भी हो सकता है, एक रेक्टेंगुलर बेस भी हो सकता है, एक ट्रायंगुलर बेस भी हो सकता है। तो अभी मैं आपके सामने दो टाइप के स्ट्रक्चर्स हैं जिनके हमने फिक्स नाम रख रखे हैं, उनके बारे में डिस्कस करता हूँ। सबसे पहला स्ट्रक्चर है Tetrahedron. सो Tetrahedron, टेट्रा मतलब चार, और एक ऐसा पिरामिड स्ट्रक्चर जिसके पास चार वर्टिसेस होंगी या फिर चार फेसेस होंगे, उसे हम बोलेंगे tetrahedron. A pyramid structure with triangular faces, जिसके ट्रायंगुलर फेसेस होंगे उसे पिरामिड स्ट्रक्चर, उस पिरामिड स्ट्रक्चर को हम Tetrahedron बोलेंगे। और Tetrahedron की खास बात है कि उसके पास चार वर्टिसेस होती हैं। देखो फिगर आपके सामने बना हुआ है, अगर इस फिगर को देख के हमें बताना हो कि कौन कौन सी वर्टिसेस है, तो हमारे पास vertex A, vertex B, vertex C and vertex D। अच्छा, कौन कौन से फेसेस हैं हमारे पास? एक सबसे लोअर बेस वाला फेस हो गया BCD, फिर हमारे पास हो गया ACB, फिर हमारे पास हो गया ABD, and fourth type का जो पीछे की तरफ है it will be ACD। अगर मैं आपसे पूछूं एजेस, एजेस का मतलब ये वाली साइड्स, जैसे पहली एज हमारे पास हो गई AC, फिर हमारे पास हो गई AB, मतलब A से निकलती हुई एजेस लिख रहा हूँ, AC, AB and AD। अब ये जो नीचे बेस वाला ट्राइंगल है उनकी भी एजेस हैं, तो जैसे BCD है, ये BCD triangle है, इसके अंदर हमें BC मिल रहा है, हमें CD मिल रहा है एज, हमें BD मिल रहा है। तो ये सारी टोटल 6 एजेस हो गई। अब इस Tetrahedron के लिए हम Center of Tetrahedron के बारे में पढ़ते हैं। तो Center of Tetrahedron कैसे डिटरमाइन किया जाएगा स्टूडेंट? जैसे आपके पास है ना, ये जितने भी फेसेस दे रखे हैं वो फेसेस कैसे हैं? Triangular face. तो जैसे मैंने आपके साथ डिस्कस करा कि टोटल हमारे पास 4 ट्रायंगुलर फेसेस हैं। इन चारों ट्रायंगुलर फेसेस का एक एक सेंट्रॉइड तो एग्जिस्ट करेगा। तो अभी मैं आपको एक दूसरे डायग्राम के थ्रू समझा रहा हूँ कि फॉर एग्जाम्पल स्टूडेंट्स, हम लोगों के पास में ये BCD एक बेस बना हुआ है और BCD base में यहाँ पे हमारे पास जो G1 है ये हमारे पास सेंट्रॉइड है, सेंट्रॉइड ऑफ बेस, और बेस कितना है? Triangle BCD। इस सेंट्रॉइड से मैंने A vertex को ज्वाइन कर दिया तो मेरे पास एक लाइन ऑब्टेन हो गई AG1। तो AG1 is a line which is starting from the vertex A to the centroid of the base triangle BCD। अब इस पे एक पॉइंट लाई करेगा स्टूडेंट्स P, And P will divide, इधर देखिए आप, P divides line joining AG1 in the ratio 3:1। P जो है इस लाइन ज्वाइनिंग AG1 को दो टुकड़ों में तोड़ रहा है। सबसे पहला टुकड़ा 3 और ये जो दूसरा टुकड़ा है नीचे की तरफ ये हो जाएगा हमारे पास 1। तो इसका मतलब ये हुआ कि AP upon PG1 is equals to 3:1 question में गिवन है, ठीक है। तो अब देखो सेंटर P को कब बोलेंगे, P is centre of tetrahedron and centre of tetrahedron divides the line joining to the vertex A to the opposite face, centroid of the opposite face. Vertex से centroid of the opposite face को एक लाइन ज्वाइन हो रही है, उसको डिवाइड कर रहा है P in the ratio 3:1, और ये जो P है इसको हम बोलेंगे Center of Tetrahedron. अब देखो कैसे निकालें हम लोग। हमने क्या किया स्टूडेंट्स, इस A point को ओरिजिन मान लिया और ओरिजिन के पास जो वेक्टर होता है that is O vector. अब ये जो B point है इसका पोजीशन B vector मान लिया, C point का पोजीशन वेक्टर C vector मान लिया और D point का पोजीशन वेक्टर D vector मान लिया। Now if we have to determine the centroid of this base BCD, तो हम सेंट्रॉइड ऑफ ट्राइंगल BCD, तो हमने लास्ट लेक्चर में सेंट्रॉइड के बारे में सीखा। सेंट्रॉइड होता है तीनों इंडिविजुअल पोजीशन वेक्टर्स का sum upon 3, that is B vector plus C vector plus D vector upon 3। तो ये हमारे पास आ जाएगा G1। अब हम क्या करेंगे स्टूडेंट्स, हम एक लाइन हमें दे रखी है that is A and this is G1, और G1 पे AG1 पे एक पॉइंट लाई कर रहा है P such that it divides the line joining AG1 in the ratio 3:1। Now what I will do is, this is 0 vector and G1 vector, this I have determined using centroid formula. Now for getting the position vector of point P, तो हम यहाँ पे लिख देते हैं position vector of point P। इस पॉइंट P के पोजीशन वेक्टर को मैं नाम दे रहा हूं स्मॉल p, छोटा p, और ये जो p vector होगा यूजिंग सेक्शन फॉर्मूला मैंने 3 टाइम्स G1 और G1 है b plus c plus d upon 3 plus 1 into 0 vector upon m plus n, section formula में m into b vector plus n into a vector upon m plus n. So it will turn out to be 3 plus 1. Now 3 से 3 कैंसिल आउट हो जाएगा। Ultimately we are left with b vector plus c vector plus d vector upon 4। ये हमने ले लिया B vector plus C vector plus D vector upon 4। तो ये हमारे पास आ गया position vector of the point P, और पॉइंट P क्या था, सेंटर ऑफ Tetrahedron. अब ये तो स्टूडेंट्स वो मैंने केस डिस्कस करा जहां पे हम लोगों ने A को ओरिजिन ले लिया। अब सोचिए स्टूडेंट्स, A origin नहीं है, A का पोजीशन वेक्टर क्वेश्चन में गिवन है and that is A vector. तो मैं आपको फिर से एक बार करके बता रहा हूं ये, if A is not the origin, यहाँ पे हमने A को ओरिजिन माना, अब हम डिस्कस कर रहे हैं जब A origin नहीं है। Let the position vector of A vector is small a vector. So I am making the corrections in the figure itself. I am writing here small a vector. अब अगर हमें सेंट्रोइड ऑफ ट्रायंगल BCD लिखना हो, centroid of triangle BCD that is G1, तो G1 it will remain same, B vector plus C vector plus D vector upon 3, ये तो पोजीशन वेक्टर सेम रहेगा। और अगर हम बात करें this one would be A, this is G1, और G1 का कोऑर्डिनेट हम निकाल चुके हैं। We have to determine the coordinate or the position vector of the point P. Ratio is given 3:1. P का पोजीशन वेक्टर हमने स्मॉल p vector consider कर लिया, A का position vector is given small a vector, और G1 vector का जो G1 point का जो पोजीशन वेक्टर है वो हम लोगों ने डिटरमाइन कर लिया। Now P vector is equals to 3 times position vector of the point G1 plus 1 times A vector upon 3 plus 1. So 3 से 3 कैंसिल आउट हो जाएगा, A vector plus B vector plus C vector plus D vector upon 4। तो ये this one will be the position vector of the center of tetrahedron. तो अगर आपसे पूछा जाए कि सेंटर ऑफ Tetrahedron का पोजीशन वेक्टर बताइए, तो आप बोलेंगे P, that means centre of tetrahedron का पोजीशन वेक्टर मिल गया। तो सेंटर ऑफ Tetrahedron निकालने के लिए आपको क्या करना होगा, आपको Tetrahedron में चार वर्टिसेस हैं, उन चारों वर्टिसेस का आपको पोजीशन वेक्टर पता होना चाहिए। अगर उनका आपको पोजीशन वेक्टर पता है तो यूजिंग that position vectors आप उनका सम करें, अपॉन 4 करें, मतलब एवरेज निकाल दें, तो आपके पास position vector of the point P आ जाएगा। अच्छा, जैसा मैंने अभी ट्रायंगुलर बेस BCD को मान के किया, तो क्या मैं ऐसा भी कर सकता था कि मैं D से स्टार्ट होता? स्टूडेंट्स देखिए, मैं इसको इरेज कर रहा हूं। अब हम क्या कर रहे हैं स्टूडेंट्स, हम D से स्टार्ट कर रहे हैं D से स्टार्ट कर रहे हैं और यहाँ पे हमारे पास है G2। G2 is the centroid of this face ABC और G2 को हम ज्वाइन कर रहे हैं D से। और अब ये वाला जो पॉइंट है, फॉर एग्जांपल इसका नाम रख देते हैं अगेन P, ये P centre of tetrahedron है and P divides the line joining DG2 in the ratio 3:1। मैं चेक करना ये चाहता हूं कि पहले जो P obtain हुआ था और अब जो P obtain हुआ है वो सेम है या नहीं है। तो हम क्या करेंगे स्टूडेंट, सबसे पहले G2 लिखेंगे। अच्छा, G2 का मतलब it is a centroid of the triangle ACB। तो सेंट्रॉइड लिखने का तरीका मैं डायरेक्टली लिख रहा हूँ, A vector plus C vector plus B vector upon 3। So this is the centroid of the triangle ACB। और अब हमारे पास दो पॉइंट्स हो गए, एक तो G2 एक D, और G2D पे हमारे पास एक P point लाई कर रहा है। So I am drawing a line, this is G2, this is D, और इस पे एक पॉइंट लाई कर रहा है स्मॉल p। Small p की खास बात यह है कि it divides the line joining DG2 in the ratio 3:1. Let the position vector of the point P be small p vector. Position vector of D point is given small d vector, and G2 का जो position vector है that we have determined using centroid formula, which is A plus C plus B upon 3. So I'm writing it here, A plus B plus C upon 3. Now using these two position vector, we have to get the position vector of point P using section formula. So 1 into D vector plus 3 into A plus B plus C upon 3 whole upon 1 plus 3. That will be turned out to A plus B plus C plus D whole upon 4. So this is the position vector of the point P. अच्छा, ये वाला जो पोजीशन वेक्टर है और ये वाला जो पोजीशन वेक्टर है जो हमने पहले निकाला स्टूडेंट्स, ये दोनों तो सेम ही आ रहे हैं। That means कि A G1 पे जो पॉइंट लाई कर रहा है, A G1 पे देखिए आप, A G1 पे जो पॉइंट P लाई कर रहा है और D G2 पे जो पॉइंट P लाई कर रहा है, ये दोनों पॉइंट्स क्या हैं, सेम है। That means ये जो लाइंस आ रही हैं A G1, D G2 और भी वर्टेक्स से, B से भी निकलेगी, एक C से भी निकलेगी, जो ऑपोजिट फेस के सेंट्रोइड को जाएंगी। So these all lines are concurrent at the point P और therefore this point P is known as centre of tetrahedron. मैं दोबारा से आपको फिगर बना के बताता हूँ कि हमारे पास एक हमारे पास नीचे हमने एक ट्राइंगल कंसीडर करा और इस ट्राइंगल को हमने ऊपर एक वर्टिकल वर्टेक्स से ज्वाइन करा, तो ये हमारा बन गया Tetrahedron. अब देखो यहाँ से इस पॉइंट से सामने वाले फेस के सेंट्रोइड पे जा रहे हो, इस पॉइंट से सामने वाले फेस, ये वाला फेस के सेंट्रॉइड पे जा रहे हो, इस पॉइंट से ये वाले फेस के सेंट्रॉइड पे जा रहे हो और इस पॉइंट से ये वाले फेस के सेंट्रॉइड पे जा रहे हो, तो अभी ये यहाँ से जाएगा, तो ये वाला जो पॉइंट ऑब्टेन होगा, ये वाली लाइन नहीं है स्टूडेंट्स, ठीक है। तो ये वाला जो मतलब कोई भी वर्टेक्स से ऑपोजिट फेस के सेंट्रॉइड पे जाने पे जो लाइन ऑब्टेन हो रही है वो सारी की सारी लाइंस क्या होंगी, कॉन्करेंट होंगी। और कॉन्करेंट किस पॉइंट पे होगी, P पे। और ये जो P point है this is known as centre of tetrahedron. और सेंटर ऑफ Tetrahedron निकालने का अब हमारे पास एक बहुत ईजी तरीका हो गया, और वो ये तरीका है कि for example if the position vector of these four vertices are given as A B C D, so simply the position vector of the point P, that is center, is A plus B plus C plus D whole upon 4. So this is the center of tetrahedron. I hope आपको ये center of tetrahedron अच्छे से निकालने आ गया। तो हमें ये लिखना है कि A G1 और फॉर एग्जाम्पल अभी हमने A तो G1 से ज्वाइन करा था, D को G2 से ज्वाइन करा, D G2, C G3 and B G4 are concurrent at point P। तो फॉर एग्जाम्पल जैसे ये A G1 था, ये वाला D G2 था, C ये वाला पॉइंट है एंड B ये वाला पॉइंट है। C आगे गया, इस पॉइंट पे पहुंचा और C G3, मतलब ABD triangle का जो सेंट्रॉइड है वो G3 है। और B से हम जा रहे हैं ऑपोजिट वर्टेक्स, मतलब ACD triangle में जा रहे हैं, B से हम ACD में जा रहे हैं, तो हमारे पास ये आ जाएगा G4। So G4 is the centroid of ACD, triangle ACD। तो ये सारी लाइंस कॉन्करेंट है और किस पे है, P पे, और P is known as the center of tetrahedron and the position vector of the point P is A vector plus B vector plus C vector plus D vector upon 4। I hope आपको सेंटर ऑफ Tetrahedron निकालना आ गया। Now coming to the next question, let G be the center of tetrahedron. एक सेंटर ऑफ Tetrahedron हमें स्मॉल कैपिटल G दे दिया और हमें जो Tetrahedron दिया वो हमें दिया ABCD। तो ऐसा ही मान लेते हैं कि हमारे पास ये तो BCD है और BCD को हमने ज्वाइन कर दिया यहाँ से, और जो ये हमें मिला G, it is center of tetrahedron. और सेंटर ऑफ Tetrahedron का इन्होंने बोला समेशन करिए, मतलब आप GA vector निकालिए, टू प्रूव मैं वापस से लिख के दे देता हूँ। मतलब ये कह रहे हैं जी ए वैक्टर निकालिए, जी बी वैक्टर निकालिए, जी सी वैक्टर निकालिए एंड जी डी वैक्टर निकालिए, और इन सब का सम चेक करिए क्या जीरो आ रहा है या नहीं आ रहा। तो हम क्या करेंगे स्टूडेंट्स, जी ए वैक्टर का मतलब हुआ ए का पोजीशन वेक्टर माइनस जी का position vector, G B vector का मतलब हुआ बी का पोजीशन वेक्टर माइनस जी का पोजीशन वेक्टर, जी सी वैक्टर मतलब सी का पोजीशन वेक्टर माइनस जी का position vector, and G D vector मतलब डी का पोजीशन वेक्टर माइनस जी का position vector is equals to 0। तो जी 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 कितनी बार आ रहा है, 4 टाइम्स आ रहा है। That means हमारे पास 4 टाइम्स स्मॉल जी वेक्टर आ जाएगा विद नेगेटिव साइन, और हमें मिलेगा A vector plus B vector plus C vector plus D vector is equals to 0। अच्छा ये 0 तो हमें प्रूव करना है, तो एक काम करते हैं, इसको 0 साथ में लेके नहीं चलते हैं। अच्छा ये आ रहा है या नहीं आ रहा, बस ये चेक करना है हमें। Now what I will do is G की वैल्यू डाल देता हूँ और position vector of the point G या position vector of the point which is center of tetrahedron, this we have derived earlier, a plus b plus c plus d upon 4, और a plus b plus c plus d it is given 4 से 4 कैंसिल आउट हो जाएगा, और यहाँ पे भी a plus b plus c plus d है और यहाँ पे भी a plus b plus c plus d है, तो ये दोनों भी आपस में सब्ट्रैक्शन में है, तो ultimately it will turn out to be 0। तो हमें 0 ही प्रूव करना था और ये 0 प्रूव हो चुका है। Now coming to the next topic या next concept, that is parallelepiped. अब Parallelepiped मतलब एज अ नेम सजेस्ट के कुछ ना कुछ पैरेललोग्राम का यूज में तो आ रहा है। तो आपके सामने एक फिगर बना हुआ है, एक ऐसा प्रिज्म टाइप स्ट्रक्चर। प्रिज्म एक ऐसा स्ट्रक्चर होता है जिसमें जैसा बेस होगा वैसा ही ऊपर चलेगा। तो एक ऐसा प्रिज्म टाइप स्ट्रक्चर जिसके फेसेस कैसे हैं, पैरेललोग्राम, जिसके फेसेस हैं पैरेललोग्राम जैसे, तो उस स्ट्रक्चर को हम बोलेंगे Parallelepiped. अच्छा, इस Parallelepiped का हमने यहाँ पे डायग्राम बनाया हुआ है और इनके 8 वर्टिसेस हैं। एक बार 8 वर्टिसेस को आप देखिए कौन कौन से होने चाहिए। तो सबसे पहला vertex A, then B, then C, then D, E, F, G और H, ये तो हमारे पास आ गई इनकी वर्टिसेस। अब बात करते हैं फेसेस की। तो आप देख रहे होंगे जैसा बाहर की तरफ मुझे दिख रहा है ये बेबी पिंक कलर में DCFE, तो ये एक फेस हुआ DCFE, और DCFE के जस्ट पीछे वाले फेस को देखिए आप, ABGH, तो जस्ट पीछे वाला फेस हो गया। अच्छा, अब बेस को देखिए आप, तो बेस है हमारे पास DCBA, तो DCBA के जस्ट ऑपोजिट देखिए आप EFGH, तो हमारे पास आ जाएगा EFGH। ये चार फेसेस हो गए। अब अगला फेस देखिए आप, अगला फेस है ये वाला ADEH, ADEH और ADEH के जस्ट सामने वाला फेस देखिए आप, तो BCFG। इसको समझने के लिए कुछ ऐसा समझिए कि आपके पास एक रूम है जिसमें आप अभी बैठे हैं और पढ़ रहे हैं। वो रूम की जो शेप है वो क्यूबॉइडल शेप है, और क्यूबॉइडल शेप में 4 तो दीवारें हो गई, एक बेस हो गया और एक सीलिंग हो गई। तो टोटल इस तरीके से हमारे पास 6 फेसेस आ गए। अब मैं आपसे बात करूँ ये 12 एजेस, 12 एजेस कैसे बनेंगे? तो अगर हम बेस को देखेंगे, जो हमारा कमरा है उसके बेस को देखेंगे, तो उस बेस में इधर आप देखिए, मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ कि जैसे ये AB है, ये CD है, ये BC है और ये AD है। तो 4 आ रहे हैं एजेस बेस में और 4 आ रहे हैं सीलिंग पे। तो 4 तो एज लेंथ्स आ रही हैं बेस में, 4 एज लेंथ्स आ रही हैं सीलिंग में, और ये वर्टिकल वॉल्स की 4 एज लेंथ ये हो जाएंगी। तो टोटल हमारे पास एजेस कितने हो जाएंगे? 12 हो जाएंगे। 4 + 4 + 4। मैं आपको बता देता हूँ, AB, BC, CD, AD, फिर ऊपर चलते हैं EH, HG, GF, FE, फिर साइड में आते हैं ED, HA, FC and GB। These all are the 12 edge lengths. अब आते हैं फेस डायगोनल्स। तो फेस डायगोनल्स क्या होंगे? जो हर फेस के डायगोनल बन रहे होंगे। तो सबसे पहला फेस आपके सामने बना के बताता हूँ, जो सामने ही सामने की तरफ आपको दिख रहा है, और वो फेस है DCFE। देखो इस फेस को देखो आप, DCFE। अब DCFE के पास कितने कितने डायगोनल हो सकते हैं? एक और ये दो। तो हर फेस के पास कितने डायगोनल्स होंगे? दो। और ऐसे फेसेस कितने हैं स्टूडेंट्स? तो टोटल फेसेस हैं हमारे पास 6, और हर फेस के पास कितने डायगोनल्स? दो। तो 6 × 2, तो हमारे पास टोटल डायगोनल्स कितने आ जाएंगे? 12 फेस डायगोनल्स आ जाएंगे। अब बात करते हैं मेन डायगोनल की। तो मेन डायगोनल अगर इस स्ट्रक्चर में मैं आपके सामने क्रिएट करके दूं, तो जो बिल्कुल ऐसा समझो कि ए के जो ऑपोजिट पॉइंट है that is F, तो AF जो होगा ये मेन डायगोनल में आ जाएगा। AF will be in the category of main diagonal, ठीक है। अच्छा, अगर मैं इसको देखूं C और इसको देखूं H, तो CH भी आ जाएगा मेन डायगोनल की कैटेगरी में। अच्छा, अगर मैं इसको देखूं BE, तो BE भी आ जाएगा इस मेन डायगोनल की कैटेगरी में। और मैं आपसे पूछूं DG, तो ये जो DG length आएगी ये भी हमारा आ जाएगा मेन डायगोनल की कैटेगरी में। So there are total 4 main diagonals in the parallelepiped. तो जैसा एक क्यूबॉइड होता है, क्यूबॉइड तो रेक्टेंगुलर होता है, इसके सारे फेसेस जो होंगे वो पैरेललोग्राम की शेप में होंगे। तो क्यूबॉइड को भी Parallelepiped बोला जा सकता है, क्योंकि all the Rectangle is also a parallelogram. तो अगर हमने पैरेललोग्राम यूज करे हैं सारे फेसेस को, तो अब हम क्यूब, उसको क्यूबॉइड नहीं बोल सकते, क्योंकि क्यूबॉइड तो एक फिक्स केस हो गया Parallelepiped का कि हमें रेक्टेंगुलर बेस लेना होगा। तो अगर हमने पैरेललोग्राम वाला बेस लिया है तो हम उसको बोलेंगे Parallelepiped. नाउ अब हम बात करते हैं ये चारों के चारों डायगोनल्स, ये चारों के चारों डायगोनल्स एक ही पॉइंट पे मीट करते हैं और इस पॉइंट P को फॉर एग्जांपल ये नाम रख देते हैं, इस पॉइंट P को बोलते हैं सेंटर ऑफ Parallelepiped. तो जहां पे चारों के चारों डायगोनल्स मीट करते हैं, मेन डायगोनल्स जहां पे मीट करते हैं, उसे हम बोलेंगे, उस पॉइंट को बोलेंगे सेंटर ऑफ Parallelepiped. अच्छा, ये मीट भी करते हैं या नहीं करते हैं इसके बारे में एक बार समझते हैं, क्योंकि पैरेललोग्राम है तो पैरेललोग्राम में जो डायगोनल्स होते हैं वो एक दूसरे को क्या करते हैं, बाइसेक्ट करते हैं। तो उन सबका मिड पॉइंट है वो एक ही पोजीशन वेक्टर आ रहा है या नहीं आ रहा, उसको एक बार ढंग से समझते हैं। तो centre of parallelepiped is a point of concurrency of the diagonals, जहां पे सारे के सारे डायगोनल्स मीट कर रहे हैं उसको हम बोलेंगे centre of parallelepiped. And diagonal bisect each other at this point. ये चारों के चारों डायगोनल्स एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं इस पॉइंट पे। तो फॉर एग्जांपल हम नाम रख देते हैं, अगेन हमारे सामने एक Parallelepiped दे रखा है और इनमें सभी वर्टेक्स का नाम रख देते हैं। फॉर एग्जांपल ये ए, ये B, this one is C, this one is D, E, F, this one is G and this one is H. तो ये A B C D E F G H, हमारे पास ये 8 वर्टिसेस आ गई Parallelepiped की। अब मैं आपसे बोल रहा हूँ कि मैं ए बी वैक्टर को कंसीडर कर रहा हूँ and let this A B vector is small a vector, और ये जो ए का पोजीशन वैक्टर है इसको हम मान लेते हैं ओरिजिन, और ये वाला जो वैक्टर मैं ड्रॉ कर रहा हूँ आपके सामने this is small a vector, ये स्मॉल ए वैक्टर है। अब मैं आपके सामने दूसरा एक वैक्टर ड्रॉ कर रहा हूँ, that is A D vector. A D vector को हम नाम दे देते हैं स्मॉल बी वैक्टर, और A vector and B vector तो कोप्लेनर है, लेकिन अब मैं आपसे बात कर रहा हूँ ए एच वैक्टर, तो ए एच वैक्टर कोप्लेनर नहीं है ए बी और ए डी के साथ में। देखो A B A H coplanar है, A D A H coplanar है, ए बी ए एच, मतलब ये तीनों आपस में अगर पेयर वाइज देखें तो कोप्लेनर है, क्योंकि कोई भी दो वैक्टर्स होंगे तो हमेशा कोप्लेनर होते हैं, लेकिन तीनों वैक्टर्स की बात हो रही है, मतलब ए वैक्टर, ए डी को बोला हमने बी वैक्टर और ए एच को बोला हमने सी वैक्टर। तो क्या ये तीनों आपस में कोप्लेनर है? नहीं है, क्योंकि ए और बी तो आ रहे हैं ए डी सी बी वाले प्लेन में, और लेकिन ये जो ए एच है ये तो परपेंडिकुलर हो गया टू that plane, ऐसा समझो कि कुछ ना कुछ एक एंगल क्रिएट कर रहा है। तो ये जो सी वैक्टर है ये बाहर निकल रहा है उस प्लेन से, किस प्लेन से? ए बी सी डी वाले प्लेन से। तो इसका मतलब क्या हुआ, ये तीनों वैक्टर्स कोप्लेनर नहीं है। तो फॉर साफ साफ लिख देता हूं, फॉर कंस्ट्रक्शन ऑफ, कंस्ट्रक्शन पूरा लिख देते हैं, आप कंफ्यूज होंगे। For construction of Parallelepiped structure we require three vectors. हमें तीन वैक्टर्स की जरूरत पड़ती है। और अगर ये तीन वैक्टर्स मान लीजिए आपने ए वैक्टर रख लिया, बी वैक्टर रख लिया और सी वैक्टर रख लिया। अब ABC से जो Parallelepiped बनने वाला है वो यूनिक बनने वाला है। अब क्या एक और Parallelepiped एग्जिस्ट करेगा जो इन्हीं ABC से बनेगा? नहीं। तो हर जो आप भी ट्रायो लोगे ABC का, उससे एक Parallelepiped का स्ट्रक्चर बनने वाला है और यूनिक होगा। उस ABC से किसी कोई और Parallelepiped नहीं बनेगा, वही बनेगा। तो इसका मतलब क्या हुआ, अगर ए वैक्टर इस डायरेक्शन में है तो DC vector भी इस डायरेक्शन में ए वैक्टर आ जाएगा। अगर बी वैक्टर इस डायरेक्शन में है तो ये जो BC vector है वो भी इस डायरेक्शन में बी वैक्टर आ जाएगा। अगर सी वैक्टर इस डायरेक्शन में है तो ये देखिए आप सी वैक्टर इस डायरेक्शन में, सी वैक्टर इस डायरेक्शन में, सी वैक्टर इस डायरेक्शन में। अच्छा, अब आप ये देखिए ए वैक्टर है तो इधर भी ए वैक्टर आ जाएगा स्टूडेंट्स, इधर भी ए वैक्टर आ जाएगा, बी वैक्टर इधर आ जाएगा, बी वैक्टर इधर आ जाएगा। तो मतलब ये तो सारे ABC से ही सारे के सारे साइड्स के वैक्टर्स हमें मिल गए हैं। अब हमें क्या करना है स्टूडेंट्स, अगर मैंने ए को कैपिटल ए पॉइंट को अगर मैंने जीरो वैक्टर कंसीडर कर लिया, that means origin consider कर लिया, तो ये जो जी पॉइंट आएगा स्टूडेंट्स वो आ जाएगा स्मॉल बी वैक्टर, और ये जो बी पॉइंट आएगा ये आ जाएगा स्मॉल ए वैक्टर, और ये जो एच पॉइंट आएगा students that will be small c vector. अब जैसे अगर मैं आपसे बोल रहा हूँ ई पॉइंट को देखिए, तो ई जो आ रहा है वो किस प्लेन में आ रहा है, वो आ रहा है EHAD plane में आ रहा है, EHAD plane में आ रहा है। तो ये रिजल्टेंट होगा बी और सी का। So E vector would be, E का position vector would be B plus C. अगर मैं आपसे बोलूं स्टूडेंट्स कि मुझे सी बताइए, सी, तो सी पॉइंट, सी वर्टेक्स को देखिए आप, तो सी वर्टेक्स आ रही है ABCD plane में, तो ABCD plane में दो वैक्टर्स हैं, उसमें ये वाला आ जाएगा ए वैक्टर प्लस रिजल्टेंट आ जाएगा A vector plus B vector, क्योंकि पैरेललोग्राम लॉ पढ़ा है हमने, तो जो डायगोनल होगा वो क्या रिप्रेजेंट करेगा, दो एडजेसेंट साइड्स का वेक्टर एडिशन। तो हमें ए वैक्टर दिया हुआ है, बी वैक्टर दिया हुआ है, देखो हमें ए वैक्टर दिया हुआ है, हमें बी वैक्टर दिया हुआ है, तो ये वाला जो वैक्टर ऑब्टेन होगा वो हो जाएगा ए प्लस बी। तो इस पॉइंट का जो पोजीशन वैक्टर आएगा वो A plus B. I hope आपको ये बिल्कुल अच्छे से क्लियर हो गया। नेक्स्ट है जी पॉइंट। तो जी पॉइंट है किस प्लेन के अंदर, ABGH, और ABGH में ये जो जी होगा रिजल्टेंट होगा ए और सी का, तो यहाँ पे जी का जो पोजीशन वैक्टर आ जाएगा students, this would be A vector plus C vector. अब आ रहा है एफ, एफ जो है वो तीनों ही प्लेन्स में आ रहा है, तो जो एफ का जो पोजीशन वैक्टर होगा students, I am writing it here, A plus B plus C. तो एफ पॉइंट का जो पोजीशन वैक्टर होगा वो A plus B plus C. अब हम डायगोनल्स की बात करते हैं, तो सबसे पहला जो डायगोनल क्रिएट हो रहा है वो हो रहा है AF। तो AF diagonal की खास बात कि AF diagonal को अगर मैं ड्रॉ करूंगा तो कुछ ऐसा बन रहा है, वो A point ये रहा, F point ये रहा। A का जो पोजीशन वेक्टर है it is given in the question कि वो है 0 वेक्टर, हमने कंसीडर करा, और F जो है वो हमने डिटरमाइन करा, that is A plus B plus C। अब मैं चाह रहा हूं कि मुझे एक पॉइंट डिटरमाइन करना है, for example this point be P and P is the centre of tetrahedron. मुझे सेंटर ऑफ Tetrahedron निकालना है, तो मैं तो इस डायगोनल का मिड पॉइंट निकाल रहा हूँ, तो P का पोजीशन वेक्टर मैं कंसिडर कर रहा हूँ स्मॉल p vector, और स्मॉल p vector आ जाएगा इन दोनों का मिड पॉइंट। तो मिड पॉइंट क्रिएट करेंगे तो मिड पॉइंट फॉर्मूला क्या होगा कि दोनों वेक्टर्स का सम करा और अपॉन में क्या कर दिया 2। दोनों वेक्टर्स का आपने सम करा a plus b plus c और फिर अपॉन में क्या लिख दिया आपने 2, तो ये आ जाएगा P का पोजीशन वेक्टर। अब ये तो रहा पहला diagonal, first diagonal AF। अच्छा, AF के अलावा अब एक बार डायगोनल देखिए आप, तो दूसरा है हमारे पास CH diagonal. तो अब हम डिस्कस कर रहे हैं CH diagonal का। तो CH diagonal में हमारे पास दो वर्टिसेस हैं, एक तो C है और एक H है। तो ये देखो ऐसा बन रहा है इस तरफ से। तो अब C और H को देखिए, C का जो पोजीशन वेक्टर है that is A plus B और H का जो पोजीशन वेक्टर है that is C। अब C और H point की मदद से हमें इनका मिड पॉइंट निकालना है और इसका जो मिड पॉइंट है वो मान लेते हैं P। अब P का जो पोजीशन वेक्टर है वो मान लेते हैं स्मॉल p vector. तो जो मिड पॉइंट अगर हम निकालेंगे CH का यूजिंग सेक्शन फॉर्मूला, तो दोनों वेक्टर्स का सम अपॉन 2, तो A plus B plus C upon 2। तो ये वाला जो P vector और ये वाला जो P vector है ये तो सेम ही आ रहा है। That means ये जो डायगोनल्स हैं AF diagonal और CH diagonal are concurrent, ये दोनों आपस में इंटरसेक्ट कर रहे हैं। और इस इंटरसेक्ट कहाँ कर रहे हैं, इंटरसेक्ट कर रहे हैं किस पॉइंट पे, P point पे। अब हमने ये दो डायगोनल के बारे में तो देखा, कौन कौन से देख लिया अभी, AF को देख लिया, CH को देख लिया। अब मैं चाह रहा हूं कि मैं एक बार इसको भी देखूं, DG को। तो DG diagonal को देखें आप, तीसरा टाइप का डायगोनल है DG। तो DG पे अब दो पॉइंट्स हैं, एक तो है D point और एक है G point. अब D point को देखिए आप, D का पोजीशन वेक्टर है स्मॉल b vector और G का पोजीशन वेक्टर है a plus c vector. तो हमने यहाँ पे लिख दिया G का position vector a plus c और D का जो पोजीशन वेक्टर है वो लिख दिया स्मॉल b vector. अब अगर मैं चाहता हूँ कि इसका मिड पॉइंट निकालना है, where P is the mid point, देखो मिड पॉइंट निकालना चाहता हूँ इस डायगोनल का, तो मिड पॉइंट हमने स्मॉल p vector से डिनोट करा और स्मॉल p vector आ जाएगा हमारे पास a vector plus c vector plus b vector, मतलब दोनों वेक्टर्स का सम अपॉन 2। तो what I found is कि यहाँ पे जो आ रहा है मिड पॉइंट, यहाँ पे जो आ रहा है मिड पॉइंट, हर डायगोनल का मिड पॉइंट सेम ही आ रहा है, ये वाला जो आ रहा है मिड पॉइंट, और एक तीसरा तीन डायगोनल कंसिडर कर लिए, DG हमारे पास कंसिडर हो चुका है, CH ले चुके हैं हम, AF ले चुके हैं। अब BE vector को देखिए आप, तो fourth type of diagonal that is BE, तो B के पास तो है A vector और E के पास है B plus C। तो BE vector में B के पास है A vector और E के पास है B vector plus C vector. अब इसका भी एक बार मिड पॉइंट कंसिडर कर लेता हूँ और उसका नाम भी P रख देता हूँ, और P का पोजीशन वेक्टर स्मॉल p। तो यूजिंग सेक्शन फार्मूला दोनों वेक्टर्स का सम अपॉन 2, तो A plus B plus C upon 2, so P vector अभी भी यही आ रहा है। तो हमने जितने भी डायगोनल्स निकाले और उनका मिड पॉइंट देखा, तो मिड पॉइंट तो A plus B plus C upon 2 आ रहा है, A plus B plus C upon 2 आ रहा है, A plus B plus C upon 2 आ रहा है। तो इसका मतलब ये चारों के चारों डायगोनल्स एक ही पॉइंट पे मीट कर रहे हैं और वो पॉइंट कौन सा है, P। तो हम ऐसा लिख सकते हैं, these four main diagonals intersect at a common point P, और ऐसा भी लिख सकते हैं are concurrent at P। तो these four diagonals are concurrent at P, so P is known as center of parallelepiped. I hope आपको ये बिल्कुल अच्छे से क्लियर हो गया। तो दो टाइप के स्ट्रक्चर्स हमने आज डिस्कस करे हैं। सबसे पहला Tetrahedron, Tetrahedron को भी हमने सेंटर डिराइव करा, और दूसरा हमने स्ट्रक्चर डिस्कस करा Parallelepiped, उसका भी हमने सेंटर डिराइव करा। तो Tetrahedron में हमने कितने वेक्टर्स कंसीडर करे स्टूडेंट्स, इधर देखिए आप, हमने small a vector, small b vector, small c vector and small d vector, ये चार वेक्टर्स कंसीडर करे थे। और इन चार वेक्टर्स का हमने क्या करा, a plus b plus c plus d upon 4, तो हमें सेंटर ऑफ Tetrahedron मिलेगा। Parallelepiped के लिए हमें कितने वेक्टर्स कंसीडर करने होंगे, तीन, a plus B plus मतलब a b and c। और अगर मुझे सेंटर ऑफ Parallelepiped निकालना है तो मुझे क्या करना होगा, a plus b plus c upon 2। तो Parallelepiped में तो a plus b plus c upon 2 और Tetrahedron में a plus b plus c plus d upon 4। अच्छा, यहाँ पे small a vector, small b vector, small c vector क्या होंगे Parallelepiped में, यहाँ पे small a vector, small b vector and small c vector are the three edges. तो जैसे ये वाला एज हो गया स्मॉल ए वेक्टर, ये वाला एज हो गया स्मॉल बी वेक्टर और ये वाला एज हो गया स्मॉल सी वेक्टर। इन एजेस की मदद से देखिए आप, इन एजेस की मदद से आपको क्या मिल जाएगा, देखिए ये एक स्ट्रक्चर मिल जाएगा जो कि किस शेप का होगा, Parallelepiped. I hope आपको ये समझ में आ गया, ये Parallelepiped बन जाएगा। Thanks for watching my video, thank you so much.